कोविड के करंट सिचुएशन के बारे में सबको पता है। कुछ स्टेट में Lockdown लग गया है और कुछ स्टेट में अभी नाइट कर्फ्यू चल रहा है, वीकेंड कर्फ्यू चल रहा है, तो बहुत सारे ऐसे Restriction अभी लग गया है और साथ में हमें कोविड के साथ भी लड़ना पड़ रहा है। आप देख सकते हैं, आप जानते भी हैं कि कुछ पिन कोड्स पे नॉन एसेंशियल आइटम्स की डिलीवरी में भी Restriction लगा दिया गया है। आप जैसे कि स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, बहुत सारे ऐसे पिन कोड्स हैं जहां पे अभी नॉन एसेंशियल आइटम्स की डिलीवरी नहीं हो रहा है। तो ऐसे में Ecommerce Seller को क्या करना चाहिए, कैसे अपनी बिजनेस को रन करे और किस तरीके से अभी आपको स्ट्रैटेजी बना लेनी चाहिए, तो चलिए इसके ऊपर ही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और मेरे तरफ से आप सबके लिए रहेगा टिप्स जो आप फॉलो कर सकते हैं अपनी बिजनेस में अभी कोविड सिचुएशन को हैंडल करने के लिए। तो हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बढ़िया ही होंगे। मैं हूं ममिता और स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल zaayega seller gyan पे। सबसे पहले तो आपको अपना और अपने परिजनों का सेहत का ध्यान रखना चाहिए। एसएमएस को आपको फॉलो करना चाहिए। अभी अभी एसएमएस मतलब सैनिटाइजर, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग। भीड़ भाड़ एरिया से आप दूर रहिए, अवॉइड कीजिए ऐसी जगह पे जाना, मार्केट में जाना, शादी वगैरह कहीं पे आपको अटेंड आप मत कीजिए। अपना और अपने परिजनों का ध्यान रखिए, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। कोविड सिचुएशन में आपको पैनिक नहीं करना है। लास्ट ईयर भी हम इसे झेल चुके हैं और आगे भी हम इसे जरूर निपट लेंगे, हम इसे निकल जाएंगे। तो ये तो हो गया पर्सनल बातें। अभी बिजनेस के लिए आपको अभी क्या करना चाहिए, Ecommerce Seller ध्यान से सुनिए। प्रोडक्ट आप डिस्पैच कीजिए जितना जल्दी हो सके। जितना जल्दी आप डिस्पैच करेंगे उतना जल्दी कस्टमर तक आपकी प्रोडक्ट पहुंचेगी, क्योंकि अभी करंट सिचुएशन के मुताबिक डिलीवरी डिले होगा, बहुत सारे पिन कोड्स में डिले डिलीवरी हो रहा है और इसके कारण आपका ऑर्डर कैंसिल हो सकता है। और ये कैंसिलेशन को बचाने के लिए आपको जितना जल्दी हो सके अपनी प्रोडक्ट को डिस्पैच कर देना चाहिए, क्योंकि लॉजिस्टिक में डिले होगा तो एंड ऑफ द रिजल्ट आपका ही नुकसान होगा। तो नुकसान से आप बचिए, डिस्पैच जल्दी कीजिए। तो Ecommerce Seller अपनी इन्वेंट्री में ऐसे एसेंशियल आइटम्स भी ज़रूर ऐड करें, इससे आप इस कोविड सिचुएशन में अपनी बिजनेस भी रन कर पाएंगे और अपना सेलिंग भी चलता रहेगा। और मैं आप सबके लिए एक वीडियो अपलोड करने वाली हूँ जो है 5 winning products के ऊपर एसेंशियल आइटम्स में, और इससे आपको काफ़ी मदद हो जाएगा, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए कि इस टाइम में अभी कोविड सिचुएशन में आपको कौन सी वो प्रोडक्ट्स अपनी इन्वेंट्री में ऐड करना चाहिए, कौन सी प्रोडक्ट के अभी हाई डिमांड चल रहा है इस कैटेगरी में एसेंशियल प्रोडक्ट्स में, और कौन से वो कीवर्ड है जो अभी हाईली सर्च हो रहा है। यस, मैं ये वीडियो आप सबके लिए लेके आने वाली हूँ। कल मेरी कोशिश रहेगा कल ही मैं ये वीडियो अपलोड कर दूँ तो आपके लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा। आप ऐसी प्रोडक्ट्स को अपनी इन्वेंट्री के लिए ज़रूर ऐड करिए जितना जल्दी हो सके। मेरी तरफ से टिप्स नंबर थ्री, आप अभी अपनी प्रोडक्ट के लिए जो भी कैंपेन रन कर रहे हैं फिलहाल होल्ड कर दीजिए एटलीस्ट फॉर वन मंथ। एक महीने के लिए आप ये होल्ड कर, होल्ड कर दीजिए, क्योंकि अभी करंट सिचुएशन में आप जो भी डिस्प्ले एड रन करेंगे वो कस्टमर के सामने तो डिस्प्ले तो होगा, लेकिन कस्टमर आपको ऑर्डर प्लेस नहीं कर पाएंगे। तो एंड ऑफ द डे आपको ऑर्डर रिसीव नहीं होने वाला है। लेकिन इसके वजह से आपके लिए ऑर्डर लाने के लिए जो आपने एड कैंपेन रन किया है उसके लिए आपको पेमेंट तो करना ही पड़ेगा, आपके अकाउंट से तो डिडक्ट होगा ही, तो इससे आपका डायरेक्ट नुकसान है। आप इसे इसीलिए अपने एड कैंपेन को वन मंथ के लिए होल्ड कर दीजिए। फिर देखिए आगे सिचुएशन क्या जा रहा है, क्या होने वाला है, उसके बाद आप सिचुएशन के मुताबिक ऐसे स्टेप्स ले सकते हैं कि आगे अपने कैंपेन को रन करना चाहिए या ऐसे ही होल्ड पे रखना चाहिए। तो इस साल फेस्टिव सीजन में हमें ऑनलाइन शॉपिंग की ट्रेंड ज़्यादा देखने को मिलेगा इस pandemic सिचुएशन के कारण। तो आपको घबराना नहीं है, आपको बस रेडी होना है, सामने ही फेस्टिव सीजन आ रहा है, तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। और हमारे वीडियोस भी आप फॉलो करते रहिए और कल का वीडियो तो देखना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं एसेंशियल आइटम्स के ऊपर, इस पर्टिकुलर कैटेगरी के ऊपर मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगी ऐसी winning products जो आप अपनी इन्वेंट्री में ऐड कर सकते हैं इस टाइम पे, ताकि आपकी सेलिंग भी ग्रो कर सके, आप इस टाइम पे अपनी बिजनेस ग्रो कर सके। जो नए Ecommerce Seller हैं, यानी कि वो सोच रहे हैं आने के लिए, उनको मैं बता दूं कि अभी ये हाई टाइम है आप सबके लिए। आप इंफॉर्मेशन गैदर कीजिए, नॉलेज और अपना शार्प कीजिए कि कैसे अपनी online selling स्टार्ट करेंगे। और मेरे आने वाले वीडियोस में मैं तो आपको बताऊंगी ही कि न्यू सेलर को क्या-क्या करना चाहिए। मैं हमेशा ही न्यू सेलर के लिए स्पेशली सीरीज वीडियोस में बनाती रहती हूँ, तो आप हमारे चैनल को फॉलो करिए और आगे भी आपको ऐसे आने वाले वीडियोस में न्यू सेलर के लिए स्पेशली आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने जा रहा है। तो इस टाइम में जब Lockdown है, आप घर में बैठे हैं, तो आप ऐसे इंफॉर्मेशन गैदर कीजिए। मेरी एक सीरीज़ भी आ रही है जो फाइव winning products के ऊपर मैं बना रही हूँ, जो हर एक अलग अलग कैटेगरी के ऊपर होता है। तो आप ऐसे चूज़ भी कर सकते हैं कि किस कैटेगरी से आपको लगता है कि अपनी ecommerce selling, online journey, online selling journey आपको शुरू कर देना चाहिए, तो वो भी आप फॉलो कर सकते हैं। और ऑफलाइन सेलर्स, अभी तक आप ऑनलाइन आ गए होंगे और जो अभी तक प्लानिंग ही कर रहे हैं ऑनलाइन आने के लिए, आप क्या कर रहे हैं? अभी ये हाई टाइम है ऑनलाइन आने के लिए। आप हमारी वीडियोस फॉलो कर सकते हैं। मैं हमेशा आप सबके लिए इंफॉर्मेशन मैं देती रहती हूँ, क्यू एन ए में मैं आपकी क्वेश्चन का जवाब देती हूँ, तो आप कोई भी क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो आपको घबराना नहीं है। आपकी अगर ऑफलाइन सेलिंग अभी नहीं चलेगा, बंद हो रहा है, तो आप ऑनलाइन आ जाइए। आप थोड़ा-थोड़ा प्रोडक्ट से ही आप स्टार्ट करें ऑनलाइन और ऐसे इंफॉर्मेशन लेते लेते आप भी सीख जाएंगे और अपनी ऑनलाइन सेलिंग भी सक्सेसफुली रन कर पाएंगे। तो आपको डरने का नहीं है। ऑफलाइन सेलर्स के लिए मैं बता रही हूँ, जितना जल्दी हो सके जो अभी तक ऑनलाइन नहीं आए हैं ऑनलाइन भी आ जाइए। ऐसी बात नहीं है कि ऑनलाइन आप सेलिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि ऑफलाइन आप बंद कर लीजिएगा, नहीं, ऐसा आपको नहीं करना है। आपका अगर ऑफलाइन शॉप है, फिजिकल शॉप है, तो आप वो भी साथ में रन करें जब वो ओपन होगा, जब ये Lockdown और ये कर्फ्यू वगैरह जो हट जाएगा, कोविड के साथ हम लोग लड़ लेंगे, तो आप ऑफलाइन भी चलाइए। लेकिन आपको ये समझना है ऑनलाइन ही फ्यूचर है और Ecommerce आगे भी जाके ग्रो करेगा, ये कभी घटेगा नहीं। तो आप जिस बिजनेस में देख रहे हैं कि वो इंडस्ट्री वो बहुत बड़ी हो रही है और वो ग्रो कर रहा है हर साल, तो आपको भी आगे आना चाहिए और अपनी ऑफलाइन को भी ऑनलाइन लेके आना चाहिए। और इसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन जो भी चाहिए यूट्यूब पे भरा पड़ा है, आपको बस इन्फॉर्मेशन लेना है और अपनी online selling, e commerce selling start कर देना है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन मिला होगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका समय शुभ रहे।